C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की हिंदी की पाठे पुस्तक दूर्वा के एक पाठ पर आधारित कारिक्रम पोंगल भारत एक क्रिशी प्रधान देश है। बारत ये किसान का जीवन प्रकृती से जुड़ा रहता है। वो प्रकृती के साथ ही हस्ता रूता है, नाच्ता काता है। बुआई सिंचाई निराई आधी खेती बाड़ी के सारे काम वो मौसम के अनुसार करता है। जब चारों तरफ हर्याली छा जाती है, व्रिक्ष लताएं फूलों से लद जाती हैं, तब मानव भी गुन-गुनाने लगता है। जब खेत-खलियान अनाज से भर जाते हैं, तब उसके पाउं ठिरक उठते हैं। वो उच्छ सम मनाने के लिए मचल उठता है। त्योहारों का जन्म यहीं से होता है। पोंगल नई फसल का त्योहार है। यह संक्रानती के दिन मनाया जाता है। तमिल नाडू का यह प्रमुक त्योहार है। यह जन्वरी में मनाया जाता है। पोंगल में खेतों से सुनहरे रंग का नया धान कटकर किसान के घर आता है। गन्ने के खेत की फसल तयार होती है। बागीचे में हल्दी का पौधा लहलाहा उटता है। इन्हें देखकर किसान का मन ना चुटता है। उसके जीवन में मिठा सा जाती है। नए चावल का पॉंगल त्योहार पॉश वास में आरंब के चार दिनों तक मनाया जाता है। पॉंगल के पहले दिन लोग भोगी का त्योहार मनाते हैं। पूरे घर की सफाई की जाती है। इससे पर्यावरन स्वच्छ हो जाता है। भोगी के दिन शाम को बच्चे ढोल और बाजे बजा कर खुश्या मनाते हैं। पोंगल के दिन घर आंगन को रंगोली से सजाते हैं। नहा धोकर सभी लोग नए कपड़े पहनते हैं। उस दिन सब कुछ नया होता है। आंगन में अंगीठी जलाकर नए बरतन में पोंगल पकाया जाता है। बरतन में हल्दी का पौधा बांदिया जाता है। गन्ये के रस में नए फसल का चावल पकाया जाता है। जब चावल उबलकर उपर उठता है तो उसमें दूद डाल देते हैं। दूद के साथ उपनता हुआ पॉंगल बरतन के उपर से उमडता है और चारों और रिसकर आँच में टपक पड़ता है। उस समय चारों और इकठे लोग खुशी से ना चूटते हैं और जोश में चिलाते हैं। पॉंगलो पॉंगल पॉंगलो पॉंगलो पॉंगल। उन्हें प्रसन्नता होती है कि सूर्य और अगनी ने पॉंगल का भोग स्वीकार कर लिया है। लोग अपने आसपडोस में पॉंगल पाड़ते हैं उसके बाद मित्र और सगे संबंधी सब मिलकर बढ़िया भोजन करते हैं पॉंगल के दिन हर तमिल भाशी चाहे वो भारत के किसी कोने में रहता हूँ अपने घर पहुँचने की कोशिश करता है विवाहित लड़कियां पॉंगल मनाने अपने माय के आती है तीसरे दिन माटू पॉंगल मनाया जाता है तमिल भाशा में माडू गाए बैलों को कहते हैं माडू का अर्थ धन भी है पुराने समय में गाए बैल ही हमारी संपत्ती थे माटू पॉंगल के दिन गाए बैलों को अच्छी तरह नहलाया जाता है लोग उनके सींगों को रंगते हैं और उन्हें रंगीन कपड़ों से सजाते हैं उनके गले में फूल मालाएं पहनाते हैं तथा उन्हें गुड़ और अच्छी अच्छी चीजें खिलाते हैं शाम को मैदान में बैलों को दोड़ाये जाता है चौथे दिन कानुम पॉंगल होता है खाना बांद कर पूरा परिवार घर से बाहर निकल पड़ता है जगा जगा मेले लगते हैं लोग मेलों में घुमते हैं या आसपास के स्थान देखने के लिए चल पड़ते हैं इस तरह चारों दिन लोग अपने देनन दिन कामों से छुटी लेकर इस त्योहार का आनंद लेते हैं खेती से संबंधित या त्योहार पूरे भारत में किसी ना किसी रूप में मनाया जाता है गुजरात से लेकर बंगाल तक लोग इसे संक्रान्ती के नाम से मानते हैं महराष्ट में ये तिल गुड का त्योहार है लोग एक दूसरे को तिल गुड दे कर कहते हैं तिल गुड घ्या गोड बोला, तिल गुड घ्या गोड बोला अर्थात तेल और गुड़ खाओ और मीठा बोलो पंजाब में संक्रान्ती से एक दिन पहले लोहडी का त्योहार मनाते हैं लोहडी का आर्थ है छोटी या छोटी संक्रान्ती अरुनाचल प्रदेश में पानुंग का त्योहार भी इसी समय मनाया जाता है विविद्धिता में एकता भारत की विशीषता है एक ही त्योहार को लोग विविद्ध रूपों में मना कर भारत की सांस्कृतिक एकता को मस्बूत बनाते हैं पोंगल अभी आप सुन रहे थे ये कारेक्रम कलाकार अश्वी निवालिया भन्यंकन बटी लैंगलिंग्डो विशेश परामर्ष अजी थोरो ध्वनी संपादन निर्देशन तथा निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली